हाई फ्रेंड्स आप देखें नवीन इलेक्रोनिक शलूशन आज हम आपको सेलिंग फाइन रिवाइंडिंग में बारे में बताएंगे रिवाइंडिंग करना सिखा रहे हैं जो कि आप देखिए इस्टेटर साइज आपको दिखाते हैं यह मरें 12 mm का इस्टेटर है जिसमें कि हम कॉपर वाइंडिंग कर रहे हैं यह अंदर का वाइंडिंग है देखिए यह लीड देखिए जो की इधर से डाल गया है इधर से वायडिंग हो रहा है यान कि इस टाइप में फिर उसके बाद इसके विफ्रीत होगा फिर इसी तरह से इस वायर निकलना चाहिए तो इसको हम अंदर 380 टर्ण बाहर 400 टर्ण भरेंगे इसमें जो कि 380 400 टर्ण ये आपको 35 नंबर से डालना है जो कि हम 36 नंबर यूज कर रहे हैं कॉपर तो इसमें हम डालेंगे 370 और 390 तो हम आपको इसको बाइंडिंग करके अंदर वाला कॉइल आपको दिखाते हैं तो मैंने अंदर का कॉइल भड़ दिया है आप देख लीजी एकदम मसीन की तरह तो इसका लास्ट वाला सिर्य ये निकला है जिसको हम अब यहां से कट कर देंगी मैंने कट कर दीयों यह दो में पॉइंट हो गए यहां से इस टाइप से पिर उसके बाद यह बलटा ऐसे से आप करते हैं आएंगे तो यह साइट से डाला गया है उसी साइट निकलेगा तो यह कोईल आपका स्टार्टिंग का हो गया है अब रनिंग कोईल डालेंगे इसमें चलो आपको रनिंग कोईल डालना सिखाते हैं हुआ हाँ अब हम इसका पेपर सब कट कर देंगे कट करने पाद इसमें पेपर डाल दीञे इसको मोड़ करके कि उसके बाद हम इसमें एक हुआ लगाएंगे इससे शाट नहीं पहले मिसको कट करते हें सारा पेपर बिर्टक को आप है multiplier का है कट कर देंगे इसी टाइप से तो हम सारा कट करके पहले इसको फोल्ड करते हैं तो फ्रेंड्स मैंने इसके सारे पेपर्स कट कर लिए हैं देख लीजिए तब इस हम पेपर को इस सलोट के अंदर डाल देंगे इसको इसको ड्राइवर की मदद से सारे पेपर्स अंदर ले करके आपको दिखाते हैं इस टाइप से यह सारे पेपर्स को लगा दाएंगे लेखें ईसी टाइप से कि इसी तरीके से सारे पेपर्स को दवाना है तो हम सारे पेपर्स को पहले दवा देते हैं आपको दिखाते हैं तब पेपर के अंदर कर दिया है इसी टाइब से आपको सारे पेपर के अंदर करनेए अब हम इसते पेपर डालेंगे पेपर के ऑनी कोईलस भरेंगे यह से यह आपकर असारीज 씨 बोला भर भर्कोगते है झाल